तो दोस्तों, पिछले कुछ समय से आप एक प्रोपोगंडा भारत के अंदर लगातार सुन रहे होंगे और वो ये है कि भारत के कुल 10 बिलियनर्स ऐसे हैं जो कि भारत की टोटल जीडीपी का 11 परसेंट रखते हैं। यानी भारत की जो टोटल जीडीपी है चार ट्रिलियन डॉलर्स के आसपास, इसकी 11 परसेंट वेल्थ अकेले इन 10 लोगों के हाथों में है। और इस बात को लेकर भारत के अंदर न जाने कितना कितना प्रोपोगंडा किया जाता है और कितना कितना दुष्प्रचार करके लोगों के मन में भ्रांतियाँ डाली जाती है। अब मान लीजिए कि हम लोग क्रोधवश आकर इन 11 लोगों को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, तो ये समझ लीजिए कि भारत की टोटल 11 परसेंट वेल्थ को हम डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो सोचिए उसके बाद भारत की जीडीपी को कितना बड़ा नुकसान होगा। शायद कुछ लोग यही नुकसान पहुंचाना चाहते हो भारत की जीडीपी को, क्योंकि मैं आपको एक और एग्जांपल बता दूं, अमेरिका के अंदर एक कंपनी है जिसका नाम है alphabet, जिसके मार्केट कैप की बात की जाए तो वो 2.1 ट्रिलियन डॉलर्स के आसपास है। यानी भारत की टोटल जीडीपी का 50 परसेंट ऑलमोस्ट ये कंपनी अपनी खुद की मार्केट कैप रखती है। और यही alphabet कंपनी पेरेंट कंपनी है Google की। यूट्यूब, Google वगैरह जितने जितनी भी अन्य कंपनियां हैं ये सारी की सारी alphabet की ही है। अब अमेरिका की जीडीपी की बात की जाए तो वो इस समय इकतीस ट्रिलियन डॉलर्स के आसपास है, उसमें 2.1 ट्रिलियन डॉलर अकेले alphabet की वेल्थ है। तो अमेरिका के अंदर भी ऐसा कहा जा सकता है कि देखिए अमेरिका की टोटल जीडीपी का 6.7 परसेंट अकेले एक प्राइवेट कंपनी alphabet के पास है। लेकिन क्या ऐसा सुनने के लिए अमेरिका के अंदर मिलता है? नहीं मिलता। उन्हें पता है कि यही alphabet कंपनी जो है ये अपने Google और यूट्यूब के चलते दुनिया के अन्य देशों के ऊपर उनके देश का इन्फ्लुएंस चढ़ाती है, उनके विमर्श को दुनिया तक पहुंचाती है और दुनिया के अन्य देशों को हम लोग हमारी इन्हीं कंपनियों के चलते विवश कर देते हैं कि वो अमेरिका के सामने झुके और अमेरिका को बॉस माने। लेकिन दोस्तों बताया जा रहा है कि अब इसी कंपनी को यानी alphabet को बहुत तगड़ा नुकसान होने जा रहा है। जी हाँ, अब वो कैसे, चलिए आगे वीडियो में जानते हैं। आप बस इसी तरह की एक्सक्लूसिव खबरों के लिए अपने खुद के इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब इस समय स्क्रीन पर आप जो विजुअल्स देख रहे हैं ये उन लोगों के नाम वगैरह हैं जिन्होंने हमारे चैनल पर लगातार कमेंट किए हैं। ये टॉप कमेंटर हैं आपके खुद के इस चैनल Khandwa Defense Facts के, जो यूट्यूब ने खुद ने हमें सजेस्ट किए हैं। आने वाले समय में आप और भी अलग-अलग कमेंटेटर्स का इस तरह से नाम वगैरह स्क्रीन पर देखेंगे। आपको भी अगर अपना नाम देखना है तो लगातार वीडियोस के नीचे कमेंट किया करिए, और अगर आपके कमेंट स्पेशल होंगे, ज़्यादा ज्ञानवर्धक होंगे या कोई बहुत ही अच्छा मीम वगैरह भी हुआ तो डेफिनेटली उसे मैं फीचर करूंगा अपनी हर वीडियो में। तो अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट आप वीडियोस के नीचे ज़रूर किया करें। तो दोस्तों दुनिया भर में अगर वेब सर्च की बात की जाए तो Google सर्च इसमें सबसे आगे है। किसी भी चीज़ को अगर आपको वेरीफाई करना है, किसी भी चीज़ के बारे में जानना है या कोई भी आपके मन में डाउट होगा तो आप Google पर जाकर सर्च करके देखेंगे, आपको कई सारे रिजल्ट्स देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद आप जानकारी हासिल करके अपने डाउट्स वगैरह क्लियर कर सकते हैं। अपने इन्हीं सब फीचर्स की वजह से Google सर्च जो है वो अपनी पेरेंट कंपनी alphabet की कमाई का सबसे बड़ा माध्यम बना हुआ है। लेकिन दोस्तों alphabet कंपनी का यही सबसे बड़ा माध्यम बिल्कुल खतरे में जा रहा है और इसके पीछे कारण ये बताया जा रहा है कि अभी तक इसका चूंकि कोई भी रिलायबल ऑप्शन नहीं था, लेकिन अब इसके कुछ रिलायबल ऑप्शंस मार्केट में आने जा रहे हैं, जो कि सडनली आने के बाद alphabet को तकरीबन टू ट्रिलियन डॉलर से ऊपर का नुकसान बड़ी आसानी से पहुँचा सकते हैं। अगर इन्हें भारतीय रुपयों में देखा जाए तो 180 लाख करोड़ रुपए का नुकसान alphabet को हो सकता है। मैं आपको बता दूँ कि वैसे तो Google काफी पुरानी कंपनी है, 26 साल हो चुके हैं, 1998 में ये शुरू हुई थी, लेकिन वर्ष 2015 में एक और कंपनी की स्थापना होती है और ये होती है एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, जिसे कि ओपन एआई का नाम दिया गया है। इसके फाउंडर्स की बात की जाए तो ये लिस्ट आपके सामने पड़ी हुई है। कुल 9 लोग इसके फाउंडर थे। हालाँकि इलॉन मस्क कुछ समय पहले इससे अलग हो चुके हैं। अब वर्ष 2015 में जब ये लॉन्च हुई उसके बाद काफ़ी कुछ सक्सेस मिली इसे। इसके बाद वर्ष 2022 में इन्होंने चैट जीपीटी को भी लॉन्च कर दिया और वो भी इस समय कितनी पॉपुलर हो रही है आप समझ ही सकते हैं। अब बताया जा रहा है कि बहुत ही जल्द ये इसका सर्च इंजन भी लाने जा रहे हैं और चूँकि इनके पुराने प्रोडक्ट जो हैं वो इतने हिट हो चुके हैं ऑलरेडी, ओपन एआई ले लीजिए या फिर चैट जीपीटी ले लीजिए, तो इसके बाद जब इनका सर्च इंजन लॉन्च हो जाएगा तो एक साथ उसके ऊपर बहुत बड़ी संख्या में ट्रैफिक जाने वाला है और अगर ऐसा होता है तो Google को सीधे-सीधे इसका नुकसान होगा। क्योंकि वैसे ही Google की बात की जाए तो Google के पास वैसे तो दुनिया भर का मार्केट है और एक्सेस है, लेकिन चाइना जो कि दुनिया का भारत जितना ही बड़ा मार्केट है, उसने ऑलमोस्ट Google को पूरी तरह से अपने यहाँ पर बैन कर रखा है। 2010 के आसपास तक Google की सारी सर्विसेज चाइना द्वारा अपने देश में बंद कर दी गई थी और इसके बजाय उन्होंने अपना खुद का एक स्वदेशी ऑप्शन तैयार कर लिया जिसे बाइडू नाम दिया गया है। यानी बाइडू चाइना का Google है ऐसा आप कह सकते हैं। तो 140 करोड़ के आसपास की जो जनसंख्या चाइना की है, जिसमें से मैक्सिमम जनता Google सर्च का इस्तेमाल कर सकती थी, वो पहले ही इनके हाथों से जा चुकी है। उसके बाद अगर इनका कोई कॉम्पिटिटर आ जाएगा वो भी ओपन एआई जितना रिलायबल, तो डेफिनेटली इनकी ये कमाई काफ़ी ज़्यादा कम होने जा रही है। लेकिन दोस्तों गेम यहीं पर होते हुए दिखाई दे रहा है। अगर Google का ये सारा व्यवसाय ओपन एआई छीन भी लेता है तब भी इससे अमेरिका को विशेष नुकसान नहीं होगा, क्योंकि ओपन एआई संस्था जो है वो भी अमेरिका की ही है। तो आप समझ सकते हैं कि अमेरिका द्वारा प्लानिंग किस लेवल की की गई थी कि जिस दिन उनका Google भी पुराना हो जाएगा तो Google का भी कोई सब्स्टिट्यूट हम लोग आज ही तैयार करके रखें। सोचिए अगर इस तरह की चीजें हम लोग भी करते हमारे देश के लिए, क्योंकि Google हो, ओपन एआई हो, व्हाट्सएप हो, फेसबुक हो, इस तरह की जितनी भी बड़ी-बड़ी संस्थाएँ हैं, इनमें ज़्यादा बड़े-बड़े पदों पर जो बैठे हैं वो भारतीय ही हैं। यही भारतीय अपने इसी टैलेंट का इस्तेमाल भारत के लिए करें तो ये सारी चीज़ें हम लोग भी हमारे खुद के स्तर पर डेवलप कर सकते हैं। खुद का सर्च इंजन बनाना कोई इतना भी मुश्किल काम नहीं है। अगर चाइना कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। सोचिए हमारे पास भी ऑलमोस्ट 140 करोड़ की जनसंख्या है, एक बहुत बड़ा मार्केट है। पूरे यूरोप और पूरी अफ्रीका की जनसंख्या अगर कंबाइन भी कर दी जाए तब भी वो भारत की जनसंख्या के आजू-बाजू भी नहीं टिकेगी। तो सोचिए हम लोग कितना सारा पैसा अमेरिका जाने से बचा सकते हैं। इवन हमारे खुद के सर्च इंजन को बाद में धीरे धीरे हम लोग दूसरे देशों तक भी प्रोवाइड करवा सकते हैं। तो इससे भारत का भी जो इन्फ्लुएंस है, वो लगातार गेन होगा दुनिया के दूसरे देशों के ऊपर। इसी तरह से अन्य कई सारी और बिग टेक कंपनियाँ हैं जिनके ऑप्शन हम लोग खुद बड़ी आसानी से डेवलप कर सकते हैं। लेकिन इन सब के बावजूद हम लोग विदेशी ऐप्स के ऊपर इतने ज़्यादा बड़े स्केल पर आश्रित हो चुके हैं कि आज हमने इनका स्वदेशी ऑप्शन ढूँढने के बारे में सोचना भी शायद बंद कर दिया है। ये सारा रेवेन्यू जो कि हम लोग Google के माध्यम से alphabet के पास जाते हुए देख रहे हैं, संभवतः ये सारा का सारा वेल्थ भारत आ सकता था अगर भारत के पास इसका कोई सूटेबल ऑप्शन होता और रिलायबल ऑप्शन होता तो। और वैसे Google की भी बात की जाए तो ये भी डॉलर जैसा बड़ा वेपन ही माना जा सकता है अमेरिका का। अगर किसी दिन प्रतिबंध वगैरह लगाने की बारियाँ आती है तो डॉलर के प्रतिबंध से जितना नुकसान होता है, उससे आधा तो हर हाल में Google अकेले भी डेंट पहुँचाने के लिए काफ़ी होगा किसी भी देश को, क्योंकि आज लगभग सभी क्षेत्रों में Google अपना योगदान देता है। ऐसी परिस्थिति में आप एकदम से Google की निर्भरता नहीं छोड़ सकते और यही चीज सुनिश्चित करती है अमेरिका के इन्फ्लुएंस को वर्ल्ड वाइड। इस पूरे मुद्दे पर अब आपका क्या मानना है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।